क्या नाम है सर आपका?
मुकेश स्वामी कहते हैं जी मुझे।
कहाँ से हैं सर आप?
मैं लोकल दिल्ली से हूँ जी।
दिल्ली से हैं। करते क्या होंगे सर, अब व्यवसाय क्या?
मेरा अपना प्रोफेशन, अपना प्रॉपर्टी का काम है, फोटोग्राफी का ही काम है मेरा।
सर क्या बोलेंगे जो राजनीतिक माहौल चल रहा है देश के अंदर, मोदी सरकार को जो किसान विरोधी बताया जा रहा है, खनौरी और शंभू बॉर्डर पे जो अभी पंद्रह चौदह पंद्रह दिनों से एक जो धरना प्रदर्शन चल रहा है किसानों का, जो ये ट्रैक्टर रैली निकली है मोदी सरकार के खिलाफ और बोल रहे हैं कि एक चेतावनी दे रहे हैं हम, संकेतात्मक चेतावनी दे रहे हैं कि हम दिल्ली भी आ सकते हैं ट्रैक्टर लेके, क्या बोलेंगे इन चीज़ों के ऊपर?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि देश की जनता किसानों के साथ है, मगर उन किसानों के साथ है जो अपनी एक्चुअल मांग लेके आना चाहते हैं और जो संयमता से, जो सिस्टम से अपनी बात रखना चाहते हैं, उसके साथ पूरा देश है। और जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ इतने दिनों के माहौल से कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से शंभू बॉर्डर का हाल है, जिस तरह से शंभू बॉर्डर में लोग बैठे हैं, ये मुझे ऐसा लग रहा है, और बयानबाजी जो आ रही है पार्टियों के अलग अलग से, कि ये किसान आंदोलन ना होकर के ना जी, ये विपक्षी आंदोलन लग रहा है ज़्यादा। क्योंकि इसके अंदर किसान जो है ना, मैं जहाँ तक समझता हूँ, क्योंकि मैं भी पृष्ठभूमि मेरी किसान से है, खेतीबाड़ी से है, किसानों के पास बहुत टाइम नहीं है इतना कि वो इतने झमेलों में लगे। किसान जो असली किसान है वो बेचारा लगा हुआ अपने खेतों के अंदर, वो अपनी कटाई कर रहा है, अपनी बुआई कर रहा है, पानी दे रहा है, मंडी में जाके बेच रहा है। उसके बाद इतनी फुर्सत नहीं है। क्योंकि मैंने भी किसानों से कहीं से अपने अपने गांव में बातें की हैं, वो कहते हैं भाई हमें कोई दिक्कत नहीं, हम तो यहीं बैठे हैं, हमारा पूरा परिवार यहीं बैठा है, हमें कोई समस्या नहीं है। ये जो बैठे हैं भाई, ये अड़तीये बैठे हैं, जो दलाल हैं, कमीशन एजेंट हैं, वो लोग बैठे हैं।
तो ये जो ये शंभू बॉर्डर पे मतलब मिडल मैन और ये जो आरती हैं ये लोग बैठे हुए हैं,
ज़्यादा परसेंटेज उन्हीं की है बॉस, ज़्यादा परसेंटेज उन्हीं की है। क्योंकि सबसे बड़ी बात है, सबसे मेन बात ये दिखाई देती है कि अगर वास्तव में इतना बुरा हाल है किसानों का, तो बाकी जो देश के और किसान हैं, बाकी और राज्यों की सरकार के, बाकी राज्यों के किसान हैं भाई, वो क्यों नहीं आके बैठे इनके साथ ही में? ये punjab तक ही सीमित क्यों है भाई? ये punjab के किसान ही परेशान क्यों हैं? और अगर वास्तव में ये परेशान है, इतने तंग हैं, देखो किसानों को, असली जो किसान घर बैठे हैं वो किस लिए बैठे हैं कि उनको बीज के लिए सरकार पैसे देती है, उनको बिजली पे सब्सिडी सरकार देती है, उनके कीटनाशक दवाइयों के लिए सरकार पैसे देती है। क्या चाहिए आपको भाई साहब? ये तो मांग कोई भी आकर के, कोई भी उठ के आ जाएगा। आप पत्रकार सारे इकट्ठे हो जाओ एक दिन, सारे मुहिम छेड़ दो मोदी के खिलाफ कि जी कम से कम सरकार हमें पचास हज़ार सैलरी हमारी बांधे, कमिटमेंट करे, कमिटमेंट करे हमारी, नहीं समझे? छोले भटूरे वाला बेचारा ये कहेगा कि भाई मेरे जो है ना, मेरी डेढ़ सौ रुपये प्लेट जो है वो फिक्स करो, फिक्स करो, और दो सौ प्लेट मेरी बिकनी चाहिए, इतना पैसा मेरा फिक्स करो, मैं जो लोन लूँ अपने सामान के लिए, मेरा काम ना चले तो मेरा लोन माफ माफ करो। ऐसे कपड़े बनाने वाला भी आ जाएगा, नहीं समझे? ऐसे तो सारे आ जाएंगे, चाय बनाने वाला आ जाएगा। देखो जो जायज मांग है वो रखनी चाहिए, और सरकार कोई भी सरकार हो, और सबसे बड़ी बात मोदी सरकार, ये तो किसानों के हक में है, किसानों के पक्ष में बैठी हुई है, वो तो किसानों की बात सुन रही है, मगर ये तो ज़रूरी नहीं है बॉस कि अगर आपने बीस शर्तें रखी हैं तो बीस की बीस आपकी मानी जाएंगी।
नहीं, कुछ जो ऐसे मांगे हैं जो जो जैसे कि कर्ज माफी को लेके है कि अन्नदाता है, देश को खिलाता है, देश के पेट भरता है, क्या उनके लोन माफ नहीं होना चाहिए जो ऐसे मांगे हैं?
नहीं नहीं हुए भी हैं बॉस, बॉस हुए भी हैं, ऐसी बात नहीं है कर्ज माफ नहीं हुए, मगर बॉस ये जरूरी नहीं है ना और आपके कर्जे ही माफ होते रहेंगे, नहीं समझे? कई हजार कई लाख करोड़ रुपए का कर्जा हो जाता है भाई साहब, ऐसे तो हर आदमी पहुंच जाएगा ना जी। मैं अपना जो काम करता हूँ, मेरा काम घाटे में चला गया, मेरा नुकसान हो गया, मैंने लोन ले रखा है दस लाख रुपए, तो मैं सरकार को कहूँ मेरा मेरा कर्ज माफ करो, ये तरीका ठीक नहीं है। असली किसान भाई साहब खूब कमा रहा है, इस बात से ही पता लग रहा है कि आप शंभू बॉर्डर पे जाकर देखो कितनी बड़ी बड़ी गाड़ियां पच्चीस पच्चीस तीस तीस लाख रुपए से कम नहीं है, अनाज दो दो चार चार महीने का गाड़ियों के अंदर भरा हुआ है। आप देखो ना शराब की बोतलें, अरे आप ये सोच के आए हो, आप ये सोच के आए हो कि हमने ये करना मांगे, मानना नहीं हमने, ये इलेक्शन का दौर है कि हमने मानना नहीं है।
जो असली किसान है भाई साहब फॉर्च्यूनर में घूम रही है।
आप इतनी व्यवस्था करके क्यों आए हो भाई, आप क्यों आए हो? क्योंकि आपके आपके दिमाग में एक ही चीज़ है कि हमने बातों को मानना नहीं है।
हाँ तो एक मिनट आऊँगा आपके वापस। क्या नाम है सर आपका?
आसिफ खान।
क्या बोलेंगे? सर ने बोला ये किसानों की जो मांगे हैं कुछ जायज़ है कुछ नाजायज़ हैं, आपको क्या लगता है जो बैठे हुए शंभू बॉर्डर पे मोदी सरकार से मांग कर रहे हैं ये लोन माफी को लेके, msp की गारंटी को लेके, आप क्या बोलेंगे?
ये सब तमाशा है, खाली किसानों के साथ है सरकार। जो सर ने बोला है बिल्कुल सही बात बोली है। जो किसान हैं, जेन्युइन किसान हैं, वो फॉर्चूनर पे घूमते हैं, बुलेट पे घूमते हैं, और ये, ये खेत में काम करते हैं। ये खाली एक खरीदे हुए लोग हैं जो सरकार को परेशान कर रहे हैं। और सर की बात मुझे बहुत सहमत हूँ मैं सर की बात से कि बीस की बीस मांगे कभी भी नहीं मानी जाती। हम भी अपने घर में अपने पेरेंट्स से कोई फरमाइश हमें करनी होंगी तो उस दो तीन अगर हम करेंगे तो हमारे पेरेंट्स भी एक दो ही मानेंगे भाई, सारी हमारी फरमाइशें पूरी नहीं कर देंगे। ये सब सरकार को परेशान करने की।
अगर अन्नदाता है देश के, देखिए पेट भरते हैं किसान, तो उनके लोन माफी नहीं हो जानी चाहिए सरकार को, मतलब msp की गारंटी देनी चाहिए?
अगर लोन अन्न अन्नदाता है तो अन्न वो फ्री में खिला रहे हैं, हम पैसे खर्च नहीं करते, हम पैसे खर्च नहीं कर रहे। हमें आटा चौंतीस रुपये से तीस रुपये नहीं देगा दुकानदार, हम लेने जाएंगे तो उनका कर्ज कैसे माफ हो, क्यों माफ हो, पैसे नहीं ले रहे वो बस।
नहीं तो पैसे ले रहे हैं तो एक जिम्मेदारी सरकार की बनती है ना कहीं ना कहीं किसानों का ध्यान रखो। एक बहुत बड़ी आबादी है देश की जो किसानी करता है, अस्सी परसेंट लगभग पचहत्तर अस्सी परसेंट जो है डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसानी पे निर्भर है। तो सरकार की एक मौलिक जिम्मेदारी, एक जिम्मेदारी बनती है कि हाँ किसानों का ध्यान रखा जाए, कुछ ऐसी दिक्कत हो रही है किसानों को तो उसका ख्याल किया जाए।
भाई मैंने कहा तो है अभी कि किसानों का ध्यान रखा तो जा रही है। अब वही बात के दस फरमाइशें हैं तो पांच तो मांग रही है सरकार, तो थोड़ी कि तुम्हारी दस की दस बातें माननी पड़ेंगी।
ऐसे नहीं होता।
अच्छा, और ये जो किसान बैठे हुए हैं वहाँ शंभू बॉर्डर पे, जो बोल रहे हैं कि मोदी सरकार हमें वो मतलब किलो कीले गाड़ रही है, हम दिल्ली आना चाहते थे, हमें तार से घेर दिया है, बैरिकेड कर दिया है, इनको क्या बोले? बोले कि हमें दिल्ली क्यों नहीं आने दे रहे मोदी सरकार, तो रामलीला मैदान क्यों नहीं आने दे रहे हैं?
तो जहाँ वो बैठे हैं वो india में नहीं है,
हाँ हाँ हाँ
जहाँ वो बैठे हैं वो india में नहीं है।
हाँ हाँ।
दिल्ली आना क्यों ज़रूरी है? खेतों में जाओ, खेतों में काम है आपका, दिल्ली आना क्या क्या करना है दिल्ली आके?
मैं बताऊंगा ना कि ये ये जो तारें लगा रखी हैं, ये जो कीलें गाड़ी हुई हैं, ये सीमेंटेड दीवारें खड़ी करी हुई हैं, ये भाई साहब आपके कारण की हुई हैं। क्योंकि जब आप पिछली बार जब दिल्ली के अंदर आए थे, आपने क्या हुड़दंग मचाया था, आपने I T O पे खूब स्टंट दिखाए थे ट्रैक्टर को लेकर के, आप लाल किले चल गए थे भाई साहब, आपने लाल किले में जाकर के बेचारे जो हमारे पुलिसकर्मी थे उनको धकेल दिया आपने खाई के अंदर, आप चल गए लाल किले की प्राचीर पर, आप आपने लगा दिया वहाँ तिरंगा हटा करके खालिस्तान का झंडा। तो क्या सरकार बेवकूफ़ है क्या? अब भी नहीं संभलेगी क्या? बिल्कुल भाई साहब, मैं कह रहा हूँ सरकार बिल्कुल ठीक कर रही है। अगर वास्तव में आप ईमानदार हो, आप असली में किसान हो और आप अपनी बात मनवाना चाहते हो, आप संयम से अपनी बात करो, आप सिस्टम से बात करो। देश की जनता भी उनके साथ है, जो असली किसान है उनके साथ देश की जनता है। ये तो आप देखो ना, ये ये किसान कहाँ से लग रहे हैं? अभी बयान आया कि जी अगर मोदी हमें दिल्ली नहीं आने देता ना तो punjab को खालिस्तान बना दो हमारे। ये मकसद है, मकसद ये है खाली खाली सारा, और कोई कारण नहीं है। अरे भाई, असली किसान देश गद्दार नहीं हो सकता, देश का गद्दार नहीं हो सकता। असली किसान जो है वो देश के लिए ही बना है, देश के लिए ही मरेगा वो। ये बातें तो वो ही कर सकते हैं जो देशद्रोही है भाई। ये विपक्ष का ये विपक्ष का सारा का सारा आंदोलन है बड़े भाई।